Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. So friends, आज के इस वीडियो में देखिए हम कवर करने वाले हैं सेकेंड April के इंपॉर्टेंट current affairs के questions. So daily current affairs के साथ साथ हम ओवरऑल कवर करते हैं फ्रेंड्स Static GK के क्वेश्चंस भी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। एंड फ्रेंड्स, आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कवर करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उन सब एग्ज़ाम्स के लिए ये current affairs का सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। और वीडियो का Pdf कहाँ मिलेगा देखिए, तो वीडियो का Pdf आप लोगों को मिलेगा Telegram group से logicpathshala16, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। आज का मोटिवेशन कोट है, जिद अगर जीतने की हो तो हारना नामुमकिन सा हो जाता है। तो अगर आपके अंदर एक ज़िद है ना, आपने एक दृढ़ निश्चय कर रखा है कि मुझे जीतना है, मुझे अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है, तो कभी भी आप हारेंगे नहीं, हमेशा आगे बढ़ेंगे। और इसी जज्बे के साथ हमेशा देखिए अपने काम को शुरू करें और उसी काम को इसी जज्बे के साथ आगे करते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम भी अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। सो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन क्या है देखिए, how many sites have been added to the global geoparks networks. So friends, question में पूछा गया है कि ग्लोबल जियो पार्क्स नेटवर्क में कितनी साइटें जोड़ी गई हैं अभी। तो अभी रिसेंट जो है इसमें 18 साइट्स जो हैं फ्रेंड्स जोड़ी गई हैं किसमें, ग्लोबल जियो पार्क्स नेटवर्क में। तो अब total number of geo parks कितनी हो गई हैं, तो इनकी संख्या हो गई है 213 तक इनकी संख्या पहुंच गई है इन 48 कंट्रीज़। तो 48 देशों में जियो पार्क की कुल संख्या कितनी हो गई है, 213। जो नए जियो पार्क्स देखिए अभी जोड़े गए हैं वो सिचुएटेड कहाँ कहाँ पे है, Brazil, China, Croatia, Denmark, Finland, France, Greece, Hungary, Poland, Portugal and Spain. तो यहाँ पे जो है नए जियो पार्क्स को, अ, जो है जोड़ा गया है। तो ये सारे जियो पार्क्स जो हैं इन कंट्रीज़ में सिचुएटेड हैं। यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क ये कब जो है फॉर्म किया गया था, तो ये फॉर्म हुआ था कब, 2015 में। अच्छा फ्रेंड्स, थोड़ा सा यहाँ पे जियो पार्क्स की बात करते हैं, तो क्या है ये। तो geo parks serve local communities by combining the conservation of their significant geological heritage with public outreach and a sustainable approach to development. तो जियो पार्क जो है स्थानीय समुदायों की महत्वपूर्ण भूवैज्ञानिक विरासत के संरक्षण को सार्वजनिक पहुंच और विकास के लिए एक स्थायी दृष्टिकोण के साथ जोड़कर सेवा प्रदान करती हैं। तो इन्हीं जियो पार्क्स को देखिए कहा गया है।
और यही जो ग्लोबल जियो पार्क्स नेटवर्क है इसमें कितनी साइट्स अभी देखिए जोड़ी गई हैं, तो इसमें रिसेंट ऐड हुई हैं 18 साइट्स। तो आपको नंबरिंग याद रखनी है और टोटल कितनी हो गई है ये भी याद रखना है। तो टोटल जो उनकी संख्या है वो भी याद रखिएगा, कितनी हो गई है 213। तो यहाँ से ये दो क्वेश्चन फ्रेंड्स आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, under which operation the Indian Navy rescue an Iranian fishing vessel जिसका नाम है Al Kambar and its crew nationals in the Indian Ocean. तो अभी किस ऑपरेशन के तहत इंडियन नौसेना ने हिंद महासागर में एक ईरानी मछली पकड़ने वाले जहाज अल कंबार और उसके चालक दल के नागरिकों को बचाया है? तो इसके लिए इंडियन ने जो ऑपरेशन शुरू किया था उसे नाम दिया था फ्रेंड्स ऑपरेशन संकल्प। और इसी ऑपरेशन के तहत जो ये वेसल है, जो ये ईरानियन फिशिंग वेसल है देखिए अल कंबार, इसको रेस्क्यू किया गया। तो ये अभी देखिए हाईजैक कर लिया गया था पायरेट्स के द्वारा और इसमें जो क्रू था वो पाकिस्तानी क्रू था। तो इसको अभी इंडियन नेवी के द्वारा रेस्क्यू किया गया था और इंडियन नेवी ने इसके लिए ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन संकल्प इसके लिए चलाया गया था। तो यहाँ पे हमारे लिए जो ये ऑपरेशन है फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन संकल्प, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी देखिए आपको रिसेंट एक और ऑपरेशन के बारे में याद होगा जो कि क्या था, ऑपरेशन इंद्रावती। ये फ्रेंड्स हैती, अ, जो है इंटरवेंशन के लिए था। इसके अलावा जो ऑपरेशन अगर हम अजय की बात करते हैं तो ये इजराइल मिशन के लिए जो है ये ऑपरेशन था। ऑपरेशन कावेरी की बात करें तो सूडान में, अ, जो है हेल्प करने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया था। ऑपरेशन दोस्त की अगर बात करें तो टर्की और सीरिया में देखिए जो, अ, भयंकर वहाँ पे देखिए डिज़ास्टर आया था तो वहाँ पे मदद करने के लिए ऑपरेशन दोस्त को शुरू किया था। ऑपरेशन गंगा की अगर बात करते हैं तो यू-, रशिया यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट हो गया था उस दौरान वहाँ से इंडियंस को वापस लाने के लिए, उनकी मदद करने के लिए शुरू किया गया था ऑपरेशन गंगा। तो इस तरह से कई सारे ऑपरेशन देखिए इंडिया के द्वारा शुरू किए गए हैं। तो ये रिसेंट वाले जो ऑपरेशंस हैं ये याद रखिएगा फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये तो बहुत अच्छा है ऑपरेशन संकल्प, इसे भी ध्यान रखें। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently which state has lifted gender restrictions for boys to learn Mohiniyattam.
हाल ही में किस राज्य ने मोहिनीअट्टम सीखने के लिए लड़कों के लिए लिंग प्रतिबंध हटा दिया है? तो जेंडर रेस्ट्रिक्शंस को देखिए अभी हाल ही में हटाया है किसने? केरल गवर्नमेंट ने। सो केरल कला मंडलम जो है उन्होंने मोहिनीअट्टम सीखने के लिए जो लड़कों पे रेस्ट्रिक्शंस था उसको हटा दिया है। मोहिनीअट्टम जो है ये केरल का एक क्लासिकल सोलो डांस फॉर्म है। फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा केरल के बारे में। तो केरल के देखिए फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट ऑफ नवंबर 1956 को। सीएम है पिनरई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। लोकसभा सीटें हैं 20, राज्यसभा की सीटें हैं यहाँ पे 9। यहाँ के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं देखिए Anamudi Shola national park, Eravikulam national park, Mathikettan Shola national park, Pambadum Shola national park, Periyar national park and Silent Valley national park. तो ये फ्रेंड्स केरल के हैं नेशनल पार्क। चलिए केरल से मैं आपको कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को रिवाइज़ करा देती हूँ। तो केरल सरकार ने अपने यहाँ पे शुरू किया था प्रोजेक्ट वनीकरण, यहाँ पे शुरू किया गया था। इंडिया का पहला जो कार्बन न्यूट्रल फार्म है ये इनॉग्रेट कहाँ पे हुआ था? केरल स्टेट में। नेक्स्ट फ्रेंड्स याद रखिएगा केरल गवर्नमेंट ने जो है अपने यहाँ पे ऑपरेशन अमृत शुरू किया था ताकि यहाँ पे जो एंटीबायोटिक एब्यूज़ है, जो भी एंटीबायोटिक देखिए गलत तरीके से यूज़ होती है उसको कंट्रोल किया जा सके। नेक्स्ट फ्रेंड्स केरल ने लॉन्च किया था अपने यहाँ पे one panchayat one play ground project को। केरल जो है पहला स्टेट बना जिसने रोबोटिक स्केवेंजर्स को यूज़ किया मैन होल्स को क्लीन करने के लिए। सो वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़, ये सभी याद रखना है हमें केरल स्टेट से। और कोशिश करें फ्रेंड्स के क्वेश्चन में अगर कुछ भी आ रहा है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उसको रिवाइज़ करने की कोशिश करें। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। On April 1st, 2024, the Reserve Bank of India celebrated its 90th Foundation Day. तो नब्बा नब्बेवा फाउंडेशन डे जो है इस बार आरबीआई ने अपना सेलिब्रेट किया है फर्स्ट अप्रैल को। RBI was established on the recommendation of which committee? RBI की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आरबीआई की जो स्थापना थी ये हुई थी हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश से। और आरबीआई की स्थापना कब हुई थी देखिए ये भी याद रखना है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 को। इसलिए एक अप्रैल को आरबीआई जो है अपना स्थापना दिवस सेलिब्रेट करता है और इस बार आरबीआई का नाइन्टीथ फाउंडेशन डे मनाया गया है।
आरबीआई जो है फ्रेंड्स, इसका नेशनलाइजेशन हुआ था फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949 को। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है। आरबीआई को हिल्टन यंग कमीशन ने सेटअप किया था। पहले आरबीआई के गवर्नर थे ऑस्ट्रेलिया के सर ऑसबॉर्न स्मिथ। पहले इंडियन आरबीआई के गवर्नर कौन रहे थे? सी डी देशमुख। और करंट में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the executive director of Union Bank of India? Friends, बात करते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस पद पर अपॉइंट कौन हुए हैं? पंकज द्विवेदी। तो पंकज द्विवेदी अपॉइंट हुए हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पद पे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बैंकिंग सेक्टर के अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो अभी न्यू इंडिया एश्योरेंस कंपनी के सीएमडी यानी चीफ और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बने हैं? Girija Subramaniam. United India Insurance Company के सीएमडी बने Bhupesh Sushil Rahul. Bank of Maharashtra के एमडी सीईओ बने हैं Nidhu Saxena. Indian bank association के चेयरमैन बने हैं एम वी राव। और आईबीए के डेप्यूटी चेयरमैन देखिए कौन-कौन बने हैं? Dinesh Kumar Khara, S L Jain and N Kamakoti. तो ये बने हैं डेप्यूटी चेयरमैन्स। तो ये याद रखिएगा, रिसेंट अपॉइंटमेंट्स हैं सारे। Next question, who has been honoured with the International Culture Award in March 2024? So अभी हाल ही में देखिए अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स ये ऑनर दिया गया है अभी हाल ही में मीना चरंदा। मीना चरंदा जो है फ्रेंड्स, इनको अभी इंटरनेशनल कल्चरल अवार्ड जो है इसे सम्मानित किया है। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में देखिए जो वहाँ पे कलिंदी कॉलेज है उनकी प्रिंसिपल हैं और इनको ऑनर किया गया है इंटरनेशनल कल्चर अवार्ड से। अब अगर बात करें इन्हें ये अवार्ड क्यों दिया गया है, for her remarkable work in the field of education and social service. तो इनको देखिए सम्मान मिला है शिक्षा और समाज सेवा के क्षेत्र में जो भी उनका उल्लेखनीय कार्य रहा है उसी के लिए उनको ये ऑनर दिया गया है। प्रोफेसर मीना चरंदा जो हैं उनको एक मेमेंटो, एक प्लेक यानी एक स्मृति चिन्ह, एक पट्टिका, शील्ड एंड सिटिएशन मिला है फ्रॉम द यूनिवर्सिटी. सो उनको विद्या विश्वविद्यालय की ओर से जो है ये जो है ऑनर दिया गया है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे अभी रिसेंट अवार्ड्स के बारे में। सो देखिए अभी टाइम्स पावर आइकन 2024 अवार्ड किसे मिला है? तो ये अवार्ड दिया गया है विजय जैन को। एबल प्राइज़ 2024 की बात करें, ये मैथमेटिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है और इस बार ये ऑनर दिया गया है मिशेल टेलाग्रैंड को।
Twenty ninth Devi Shankar Awasthi award 2023 से सम्मानित किया गया है निशांत को और इनकी बुक का नाम क्या है? कविता पाठक आलोचना। इसके अलावा Dada Saheb Phalke life time achievement award, ये अवार्ड रिसीव हुआ है वाहिदा रहमान को। फैशन डिज़ाइनर राहुल मिश्रा, इन्हें ऑनर किया गया है फ्रांस के Chevalier de l'Ordre des Arts des Lettres award के द्वारा। तो ये अवार्ड दिया गया है किसे? फैशन डिज़ाइनर राहुल मिश्रा को। नेक्स्ट बात करती हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है who has become the first Bangladeshi umpire to join the ICC elite panel of umpires in March 2024? March 2024 में एम्पायरों के लिए आईसीसी एलाइट पैनल में शामिल होने वाले पहले देखिए बांग्लादेशी एम्पायर कौन बन गए हैं? सो फर्स्ट बांग्लादेशी एम्पायर बन गए हैं शरफुद्दौला इब्ने शाहिद। इनका नाम याद रखेंगे फ्रेंड्स, ये फर्स्ट बांग्लादेशी एम्पायर बने हैं जिन्होंने आईसीसी एलाइट पैनल जो है वो एम्पायर जो है उसको ज्वाइन किया है। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे आईसीसी के बारे में, इसका पूरा नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी जब स्थापना हुई थी देखिए 1909 में, तब इसका नाम क्या था? इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस के नाम से जो है इसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद देखिए इसका नाम इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस किया गया 1965 में। देन जो करंट नाम है इसका इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये नाम कब पड़ा इसका? 1987 में। तो इसकी फॉर्मेशन कब हुई थी? 15 जून 1909। हेडक्वार्टर जो है इसका है दुबई यूएई में। और चेयरमैन कौन है? न्यूजीलैंड के ग्रेग बार्कले और सीईओ है ऑस्ट्रेलिया के जियोफ एलार्डिस। ठीक है फ्रेंड्स, तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी पूछ सकते हैं कि आईसीसी का जो करंट नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये कब रखा गया था? 1987 में। तो current affairs के क्वेश्चंस यहाँ कंप्लीट हो गए हैं। अभी हम फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पे Static GK के क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए एक बार क्वेश्चंस इनके भी पढ़ लेते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ हमारा, the railway line was established during the reign of which governor general in India. India में जो Railway लाइन की स्थापना है ये किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में की गई थी? Answer is Lord Dalhousie. तो उस टाइम पे देखिए लॉर्ड डलहौजी इंडिया के गवर्नर जनरल थे। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ध्यान रखना है, लॉर्ड डलहौजी जो है इन्हें फादर ऑफ इंडियन Railway के नाम से भी जो है इनको जाना जाता है। ये पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है, Vikramaditya is the another name of which famous Gupta ruler. Vikramaditya जो है किस प्रसिद्ध गुप्त शासक का दूसरा नाम है? तो फ्रेंड चंद्रगुप्त सेकंड जो है, चंद्रगुप्त द्वितीय, इनका दूसरा नाम विक्रमादित्य भी है, ठीक है। तो दोनों नाम सेम ही पर्सन के हैं। तो चंद्रगुप्त सेकंड जो है इनको विक्रमादित्य के नाम से या विक्रमादित्य का दूसरा नाम क्या था, चंद्रगुप्त सेकंड। अगला क्वेश्चन देखिए, Humayun Nama provides a glimpse into the world of Mughals, who wrote the book. Humayun Nama अगर बुक की बात करें तो ये किताब किसने लिखी? तो ये किताब किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम कौन थी? तो ये फ्रेंड्स बाबर की जो है, बाबर की जो बेटियां थी उनमें से एक थी गुलबदन बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए friends, the Red Fort of Agra was founded by which Mughal emperor. Agra के लाल किले की स्थापना किस मुगल सम्राट ने की थी? तो लाल किले की स्थापना जो है ये किसने की थी? अकबर ने। जो आगरा का रेड फोर्ट है यहाँ पे उसकी बात हो रही है, तो इसकी स्थापना जो है फ्रेंड्स ये करी थी अकबर ने। अगर हम अकबर के मॉन्यूमेंट्स की और बात करते हैं तो एक तो आगरा फोर्ट हो गया, इसके अलावा देखिए जो फतेहपुर सीकरी है आगरा में, ये मॉन्यूमेंट्स में किसके द्वारा बनवाया गया था? अकबर के द्वारा। नेक्स्ट याद रखिएगा बुलंद दरवाज़ा, ये भी अकबर, ये भी आगरा में लोकेटेड है। उसके बाद है हुमायूं टॉम, ये दिल्ली में है, एंड अकबर टॉम ये गए सिकंदराबाद में। Next question, in ancient times what was Awadh known as. प्राचीन काल में अवध को किस नाम से जाना जाता था? तो अवध का पहले नाम क्या था? कोसाला। तो कोसाला जो है एंशिएंट किंगडम था नॉर्थर्न इंडिया का, और अब इसको अवध के नाम से देखिए इसको जाना जाता था। अगर बात करें कि अवध के पहले नवाब कौन थे, ये क्वेश्चन भी इम्पॉर्टेंट है। सादत अली खान अवध के थे फ्रेंड्स पहले नवाब। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चन का सिलसिला हो चुका है कंप्लीट, लेकिन अभी हम बात करेंगे फ्रेंड्स कल के क्वेश्चंस की। तो थोड़े से क्वेश्चंस को चलिए हम रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, recently which country has successfully launched Yunhai 302 satellite to monitor atmosphere and space environment. तो यूनहाई सैटेलाइट जो है इसे सफलतापूर्वक लॉन्च किया है किसने? चाइना ने। इसे फ्रेंड्स लॉन्च किस, किस रॉकेट से किया गया है? लॉन्ग मार्च 6 रॉकेट की मदद से सैटेलाइट को लॉन्च किया गया। Next, who will become the first country to pass a bill to combat hair discrimination. बाल भेदभाव से निपटने के लिए विधेयक पारित करने वाला पहला देश कौन सा बनेगा? Answer is France.
नेक्स्ट है बासिरो डियोमाय फे, ये अभी किस कंट्री के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो फ्रेंड्स ये अभी रिसेंट बने हैं सेनेगल देश के राष्ट्रपति। India was participated second G twenty employment working group meeting in which country? Bharat ने किस देश में दूसरी जी ट्वेंटी रोजगार कार्य समूह की बैठक में भाग लिया? तो ये बैठक कहाँ पे हुई थी? ब्राज़ील में। What is the name of the India's first A I based film? India की जो पहली ए आई आधारित फिल्म है इसका नाम क्या है? तो फिल्म का नाम है Iraha. Next question, Nobel winner Daniel Kahneman, इनका भी देखिए हाल ही में निधन हुआ। कौन से फील्ड में इनको नोबेल प्राइज़ जो है रिसीव हुआ था? तो 2002 में इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। Next question, where is the world largest single location copper manufacturing plant owned by Adani located? तो अडानी के स्वामित्व वाला दुनिया का सबसे बड़ा एकल स्थान तांबा विनिर्माण संयंत्र कहाँ स्थित है? तो ये जो प्लांट है ये कहाँ पे है? गुजरात स्टेट में। वर्ल्ड का पहला ओम शेप्ड टेम्पल ये कौन से राज्य में इनॉग्रेट किया गया है? तो फ्रेंड्स इन्हें इसे इनॉग्रेट किया है राजस्थान स्टेट में। नेक्स्ट है निधु सक्सेना जो है फ्रेंड्स अभी हाल ही में किस बैंक की एमडी जो है और सीईओ अपॉइंट हुई हैं? तो निधु सक्सेना की बात करें तो फ्रेंड्स ये अभी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र के एमडी सीईओ जो हैं ये अपॉइंट हुए हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सिलसिला भी यहाँ पे पूरा हो गया है रिवीजन का। अब फ्रेंड्स कल के जो हमने टेस्ट क्वेश्चन पूछे थे उनको एक बार डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा था कि which is India's longest river जो कि डजन फ्लो इनटू सी, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी थी जो समुद्र में नहीं गिरती? ऑप्शन में था गंगा, यमुना, ताप्ती और कावेरी। तो सही आंसर कौन सा था उसमें से? यमुना, क्योंकि यमुना जो है ना फ्रेंड्स ये जो है गंगा में मिल जाती है। इसके अलावा सेकंड क्वेश्चन था what is the most cultivated crop in India, Bharat में सबसे अधिक खेती की जाने वाली फसल कौन सी है? द आंसर इज राइस यानी चावल। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप सभी के दोनों क्वेश्चन के आंसर रहे हैं बिल्कुल सही। और आज के हमारे कमेंट है डार्क किंग एंड जतिन, तो thank you both of you. अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इसी तरह से आज के टेस्ट क्वेश्चंस की। सो आज का देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, where is situated the battle field of Plassey? जो प्लासी का युद्ध क्षेत्र है ये कहाँ पे स्थित है?
और दूसरा क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फ़ौज का गठन कहाँ पर हुआ था और कब इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ये भी आप लोग बताइएगा कि आज़ाद हिंद फ़ौज की का जो गठन है वो कब और कहाँ हुआ था। तो ये है फ्रेंड्स आज के हमारे दोनों टेस्ट के क्वेश्चन। अब जल्दी से आप हमें इन दोनों क्वेश्चन के आंसर बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ आज का ये सेशन होता है यहाँ पे complete. Thank you so much for watching this video.